अगला प्रश्न 20, क्वेश्चन नंबर 20 है, पढ़िए जरा इसको। केंद्र O वाले वृत्त पर बाह्य बिंदु सात से, बाह्य बिंदु सात नहीं सॉरी T से, क्या लिख देते हैं बच्चे, ये क्या है, बाह्य बिंदु T से, देखो एक बाहर एक बिंदु है, वृत्त से बाहर एक बिंदु जो T है, ठीक है, इस बिंदु से वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं खींची गई हैं, TP और TQ। क्या खींची गई, TP, ये TP और ये TQ, ठीक है, क्लियर। सिद्ध कीजिए एंगल PTQ बराबर, सिद्ध कीजिए एंगल PTQ बराबर होगा ट्वाइस ऑफ एंगल OPQ के, OPQ के। ये हमें बेटा क्या करना है, ये हमें सिद्ध करना है, यही बताना है, हमें निकालना है। तो ये जो एंगल दिया है, ये एंगल, ये एंगल क्या है, PTQ, PTQ बराबर होगा, मतलब ट्वाइस होगा किसके, एंगल OPQ के, इसके ट्वाइस होगा ये वाला एंगल, यानी थीटा बराबर होगा ट्वाइस ऑफ एंगल P, जो एंगल P है, ट्वाइस ऑफ एंगल OPQ। ये हमें बताना है, यही हमें बताना है। थीटा का जो मान निकलेगा, बेसिकली हमें थीटा निकालना है और थीटा को बताना है कि ये जो थीटा होगा वो इस एंगल के दोगुने के बराबर होगा, यानी दोगुना होगा। अगर इसका मतलब ये दो है, ये दो है तो ये चार होगा, ऐसा ऐसा हमें प्रूफ करना है इस प्रश्न में, ठीक है। कोई बात नहीं, देखो कैसे करेंगे इस प्रश्न को, थोड़ा सोचना पड़ेगा इसके लिए हमें कि पहले तो देखो यहाँ पे हमारा जो ओपी है, ओपी परपेंडिकुलर है हमारा किस पे, परपेंडिकुलर मतलब कि लंबवत है किस पे, TP पे। ओपी क्या है, TP पे लंबवत है, ठीक है। और एंगल, एंगल PTQ क्या दिया है, थीटा दे रखा है। एंगल PTQ क्या दे रखा है, थीटा दे रखा है। और TP बराबर होगा किसके तुम्हारे, TQ के। क्यों होगा, क्योंकि दोनों बाह्य बिंदु हैं। सॉल्यूशन शुरू करते हैं, चलो इतना बोल दिया मैंने, इतना लिख ही देते हैं, है ना। थीटा बराबर कितना दिया है हमें, PTQ, या फिर मान लेते हैं, माना थीटा बराबर, माना हम इसे दे नहीं रखा हमें थीटा, देखो चित्र दिया नहीं है, बनाया हमने, है ना, तो ये मान लेते हैं थीटा, ठीक है। या फिर आप चित्र बना के देख लो, केंद्र O वाले बाह्य बिंदु से T से TP TQ दो शीर्षक रेखा है, तो थीटा बराबर हमने मान लेते हैं theta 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 बराबर कितना दिया, आ, नहीं सॉरी ये गलत लिख दिया हमने। हमने क्या लिखना है कि हमने माना है किसको, एंगल, एंगल PTQ को, PTQ को मान लिया थीटा, PTQ को मान लिया थीटा।
TP बराबर होगा TQ, TP बराबर होगा TQ। क्यों होगा? क्योंकि बाहरी बिंदु T से दो स्पर्श रेखाएं हैं। बाहरी बिंदु T से क्या है? दो स्पर्श रेखाएं हैं, और स्पर्श रेखाएं क्या होती हैं? आपस में बराबर होती हैं। किसी भी वृत्त पर बाहरी किसी बिंदु से दो स्पर्श रेखाएं खींची जाएं तो वो दोनों स्पर्श रेखाएं हमेशा जो उनकी लेंथ होगी वो आपस में बराबर होगी। ठीक है, इसके लिए लिख सकते हैं वह है बिंदु T से स्पर्श रेखा, बस इतना लिख के आ सकते हो एग्जाम में। ठीक है, वह है बिंदु T से वृत्त की स्पर्श रेखा है या वृत्त। अतः TPQ एक समद्विबाहु त्रिभुज होगा। अतः TPQ क्या होगा? एक सम द्विभाजक, सम समद्विबाहु, सॉरी क्या होगा? समद्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज होगा, है ना। अतः TPQ क्या होगा? एक समद्विबाहु त्रिभुज होगा। समद्विबाहु त्रिभुज मतलब जिसकी दो समान भुजाओं के आमने सामने के जो कोण होंगे वो बराबर होंगे। ठीक है, आमने सामने के कोण कैसे क्या होंगे? बराबर होंगे। मतलब देखो, जब एक त्रिभुज होता है जिसके ये दोनों साइड बराबर होती हैं, भुजा बराबर होती है, उसके दोनों कोण भी आपस में बराबर होते हैं। ठीक है, <clears throat> सॉरी, तो इससे, इसी लाइन से, इस लाइन की वजह से, क्योंकि ये समद्विबाहु त्रिभुज है, ठीक है, तो इसी लाइन की वजह से हम क्या मिला हमको, हमको मिला angle, angle PTQ, angle PTQ बराबर होगा किसके? एंगल, एंगल TPQ के, एंगल PTQ बराबर होगा, सॉरी PTQ नहीं लिखेंगे हम यहाँ पे, इसलिए हमारा देखो, इसलिए angle TPQ, angle TPQ बराबर होगा बेटा आपका, देखो एंगल TPQ बराबर होगा एंगल TQP के, एंगल TPQ के। भाई अभी तो मैंने बताया जब एक त्रिभुज दिया है और उन दोनों की भुजाएं बराबर होंगी तो ये एंगल बराबर होंगे, होंगे ना, यही बात तो बताई है और यही बात हमने लिखी है। जब ये दोनों बराबर ही होंगे तो इसका मतलब, इसका मतलब ये किसके बराबर हो गए, ये इसका जो एंगल आएगा, ये जो एक एंगल आएगा वो कितने के बराबर आएगा बताओ, ये एंगल एक कितने के बराबर आएगा बताओ जल्दी से। एक एंगल को अगर निकालेंगे, देखो ये त्रिभुज में तीनों कोण बेटा कितने के होते हैं, 180 के। तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180। अगर मैं 180 में से थीटा माइनस कर दूं, थीटा माइनस कर दूं तो मेरे ये दोनों, मतलब अगर थीटा का कोई मान मान लेते हैं अभी के लिए, अगर 180 में से थीटा माइनस कर दें तो जो बचेगी वैल्यू वो इन दोनों का सम होगा, वो इन दोनों का सम होगा। अब ये दोनों कैसे हैं आपस में, बराबर हैं, तो जब बराबर हैं तो मैं क्या कर दूं, दो से डिवाइड कर दूं, दो से भाग कर दूं तो एक निकल आएगा, एक निकल आएगा, एक एंगल, वही निकाल लेते हैं, ठीक है। तो यानी कि एंगल TPQ या एंगल TPQ दोनों बराबर तो होंगे, पर इन दोनों में बराबर में से इसका किसी भी एक का मान निकालने के लिए क्या होगा, ये किसके बराबर होंगे, वन अपॉइंट टू एक सौ अस्सी माइनस थीटा, एक सौ अस्सी में से थीटा को माइनस कर दो, यानी 180 में से थीटा को घटा दो और डिवाइड कर दो दो से, तो ये किसी एक के बराबर आ जाएगा। देखो यहाँ प्लस नहीं लिखा है मैंने, अगर यहाँ प्लस लिखता, अगर मैं ये भी लाइन लिख सकते थे कि angle, angle TPQ plus angle TP, angle TPQ, angle ये दो बार क्यों लिख दिया हमने, एंगल TQP, एंगल यहाँ पे TQP, ठीक है, इन दोनों का सम, अगर इन दोनों का सम बराबर होगा 180 माइनस थीटा के, क्योंकि थीटा क्या है वहां पे वो हमारा जो भी मान रहा होगा, तीसरा तीसरा वो एंगल है, एंगल थीटा, ठीक है। तो इसका मतलब, इसका मतलब हमारा OPT, O, OPT, OPT तो हमारा क्या है, देखो इसका मतलब नहीं, हमें दिया है ये भी एक तरीके से, एंगल OPT बराबर 90 डिग्री है। एंगल OPT, OPT कितना भी दे रखा है बेटा, 90 डिग्री। कैसे होगा 90 डिग्री, क्योंकि हमने बताया कि केंद्र से कोई भी त्रिज्या उसके स्पर्श बिंदु पर लंब होती है, उसके स्पर्श बिंदु पर लंब होती है, और लंब होने की वजह से ये कोण कैसा होगा, एक समकोण होगा। समकोण मतलब 90 डिग्री का कोण होगा। क्लियर, कितने का होगा, 90 डिग्री का, क्योंकि यहाँ पे लिख सकते हैं PT मतलब हमारा जो OT है, OT, OP, OP लंब है किस पे, TP पर, है ना। OP क्या है, लंब है TP पर, इसलिए ये 90 डिग्री होगा। अब चूंकि ये तो बात हो गई हमारा, ये हम लिख लेते हैं इसको चूंकि, क्योंकि हमारा ये कितना है 90 डिग्री है, इसलिए अब देखो, अब क्या करें, ये मेरा हो गया 90 डिग्री, कितना हो गया पूरा 90 डिग्री। और अगर मैं पूरे में से 90 में से इसको माइनस कर दूं अंदर वाले को, तो क्या निकल के आएगा, बाहर वाला, बाहर वाला बचेगा, यानी कि OPQ बराबर होगा, यानी कि एंगल OPQ बराबर होगा पूरे में से माइनस कर दो, यानी कि 90 में से माइनस कर दो, 90 में से माइनस कर दो, यानी कि ओ, OPT में से, एंगल OPT में से माइनस कर दो, एंगल OPT में से आप माइनस कर दो कितना, TPQ को, एंगल TPQ को, TPQ माइनस कर दें तो हमारा ये बराबर ही होगा ना OPQ, जो दे रहा, जो हमें यहाँ पे एंगल है ये वाला OPQ आ गया OPQ, हाँ तो ये बराबर होगा। ठीक है बेटा, अब देखो, अब ये क्या है हमारा बताओ, ये कितना है 90 है, कितना दे रखा है 90 दे रखा है ना ये वाला OPT, ये वाला अभी तो निकाला है हमने OPT कितना 90 डिग्री माइनस TPQ, TPQ कितना दिया है, TPQ दिया है हमारा कितना आया, देखो इसको अगर अंदर गुणा कर दोगे आप, इसकी यहाँ पे अंदर गुणा कर दें तो कितना हो गया 90 माइनस थीटा बाई टू, नब्बे माइनस थीटा बाई टू, तो नब्बे माइनस थीटा बाई टू, नब्बे से नब्बे कट गया, नब्बे से ये नब्बे कट गया, कितना बचा, कितना बचा बताओ, ये हो गया प्लस, क्योंकि माइनस था ना, माइनस से ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया। यहाँ पे जब ये वैल्यू आएगी तो प्लस वाली किसकी है, माइनस की हो गई, माइनस वाली प्लस की हो गई। तो इसका मतलब हमारा एंगल OPQ बराबर आया टू थीटा, मतलब theta by two, theta by two. इस टू को ले जाओ मेरा बच्चा इधर, इस टू को इधर ले जाएं तो थीटा बराबर आ गया twice of angle OPQ, twice of angle OPQ। और थीटा का, थीटा जो एंगल है उस एंगल को हम लिख सकते हैं क्या, बताओ मेरा बच्चा, PTQ, angle PTQ बराबर two twice of angle OPQ, OPQ। यही तो हमें निकालना था, यही हमें सिद्ध करना था। देखो बताओ।
करना था यही सिद्ध ना, तो यही हो गया हमारा हैंस प्रूव्ड। समझो बेटा इसको, देखो एक बार और समझा देते हैं। हमें एक वृत्त दे रखा था, उस वृत्त के बाहर एक बिंदु T दे रखा था, T से दो हमारे क्या थे, स्पर्श रेखाएं थी, दो स्पर्श रेखाएं थी। उस स्पर्श रेखा से हम, हमने यहाँ पे एक एंगल मान लिया थीटा, इसको मान लेते हैं थीटा, और ये हमें प्रूफ करना था। तो माना एंगल PTQ बराबर थीटा, तो TP बराबर TQ होगा, TP बराबर TQ होगा, इसकी वजह से नहीं, TP TQ तो बराबर ही होंगे क्योंकि दो स्पर्श रेखाएं बाहरी किसी बिंदु से किसी वृत्त पे, और अतः TPQ एक समद्विबाहु त्रिभुज भी होगा। क्यों होगा? क्योंकि समान भुजाओं के सम्मुख कोण जो होते हैं, समान भुजा के सम्मुख कोण हमेशा बराबर होते हैं आपस में, ठीक है, क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो इसीलिए क्योंकि ये दोनों समद्विबाहु है, कोण समद्विबाहु त्रिभुज है, इसके जो एंगल होंगे बराबर होंगे, इसीलिए हमारा एंगल TPQ बराबर होगा एंगल TQP के। और दोनों ही अगर मैं किसी एक का निकालना चाहूँ मान एग्जैक्टली, बेसिकली ये काइंड ऑफ फॉर्मूला हो गया one upon two theta one upon two एक सौ अस्सी माइनस थीटा, इस तरीके से एक एंगल निकल सकता है। वन अपॉइंट टू का गुणा करोगे अंदर तो ये नाइन्टी हो जाएगा, वो थीटा बाई टू हो जाएगा। तो इसका मतलब या तो TPQ समझ लो या TQP समझ लो, दोनों का मान कितना आया, ninety minus theta by two. अब देखो चूंकि ये एंगल नाइन्टी का है, ये एंगल पूरा एंगल OPT नब्बे का होगा ये वाला, क्योंकि ये क्या है, लंबवत है, OP क्या है, लंब है किस पे, TP पर, इसलिए ये नब्बे डिग्री होगा। तो इसका मतलब जब मुझे छोटा वाला angle OPQ, OPQ को बराबर लिख सकता हूँ मैं एंगल पूरे के माइनस उस छोटे के, पूरे में से वो बड़ा वाला माइनस घटा देंगे तो छोटा वाला आ जाएगा। ये छोटे वाला हम यहाँ पे रख लिया एज इट इज, और इसकी वैल्यू रख दी नाइन्टी, इसकी वैल्यू रख दी नाइन्टी माइनस थीटा, ये नाइन्टी से नाइन्टी कट गया, थीटा बाई टू, टू को इधर ले गए, टू इधर आ गया हमारा, तो थीटा का मान आ गया two twice of angle O P Q, और थीटा का हमने क्या माना था, angle P T Q, angle P T Q. तो बेटा एंगल PTQ बराबर आ गया twice of angle OPQ। यही हमारा आंसर है, यही हमें सिद्ध करना था, हैंस प्रूव्ड। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, हैंस प्रूव्ड। बताओ मेरे बच्चों, कोई भी दिक्कत, कैसी भी समस्या इस प्रश्न में?
नहीं आई ना? तो ऐसे ही कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। देख रहा हूँ मैं बच्चे, देखो अगर कोई भी किसी की समस्या है तो कमेंट करो, जल्दी से बताओ मुझे। अगर कमेंट कर रहे हो तो दिख रहा है मुझे, पर कमेंट बहुत लेट आ रहे हैं, ठीक है? तो कोई बात नहीं, पर जल्दी से रिप्लाई करूँगा मैं, और जल्दी से जैसे ही सेशन खत्म होता है सबको मैं बारी बारी उनका जवाब दूंगा, ठीक है।